और एक बड़ी ख़बर इस वक्त आ रही है आपको उता देंए बड़ी ख़बर अविवी मिल रही है गोरखपुर में बूत संख्या 386 पर एदियम मशीन खराब हो गई है खुटभार प्रात्मिक विद्याले का ये पोलिंग भूत है मदान केंद्रे एदियम खराब हो गई है मतदाता इससे परिशान है मामला है भूत संख्या 386 पर एदियम खराब होने इस जाहर सी बात है परिशान होंगे 306 नंबर का बूत है जहां पर ये इवियम मशीन खराब हो गई है और उसके चलते खुटभार का प्रात्मिक विद्याले का मतदान केंद्रे हां लोग परिशान हुए मतदाता परिशान हुए और हमारे साथ लगातार हम एके मिश्रा जी बने हुए हिंदी खबर के राजनितिक सराकार आप स्टूडियो में मौझूद हैं तो एके मिश्रा जी ये मतदान प्रतीशत की अगर हम बात करें अभी चर्चा आधी भी रह गई थी ये कि मतदाता अगर नहीं चाहेगा कि उसे बहुत बड़ा बदलाव यहां पर चाहिए है तो वो यहां निकल कर मतदान नहीं करेगा इसलिए मत प्रतीशत कम भी रह सकता है और कम रहने का मतलब क्या यही लगाया जाए नहीं देखिए अच्छे मैं आपको थोड़ा सा इंडेफ्ट डैनामिक्स की मैं बात करो नॉर्मली ऐसी बाते नहीं होती है देखिए दो कॉंसेप्ट होते हैं दो टर्मिनलोजी होती है एक होता है पॉलेटिकल क्यूज और द करते हैं कि हां भाई आप घर से निकलो यानि आपके क्यूज को एक्शन में बदलना लोग घर से निकले सरकों पर आए वोटिंग दे के दिन जो है जाकर के वोट वहां पर दें अब देखिए अगर मुद्दे और साड़ी चीजे बहुत स्ट्रॉंग है तो जो साइकोलोज यह जो क्यूज थे इतने स्ट्रॉंग पॉलेटिकल ट्रिगर में बगल गए कि पूरी की पूरी पब्लिक जो है चेंज के लिए या अपनी चीजों को पूरा करने के लिए अपने उद्देशों को पॉलेटिकल तरीके से पूरा करने के लिए बहुत बड़ी संख्या में ज कुछ पह सकता है तो क्योंकि जब वो पर संट यह जतना है उस कि सद्टनाम साथ में किस तरह के मतदार ज्यादा सद्ने किसको नतीज एब फैरेस पर संट जाता है तो जदाना तरह कुम हार्ड कोर वोटर होते हैं यह जो पार्टे करता है पार्टि से टा ایर वन या टार 2 में जुड़े होगे हैं वह जाते हैं तो वहाँ पर आपका जो है饭जर परसेंट परसेंट अब जाता हैась लेकिन जब 75 परसेंट जाता है तो वोटर आप classification करिए तो tier 1 में आते हैं जो party के direct member है tier 2 में वो आते हैं जो party के direct member के जो है किसी तरीके से friend है relative है जुड़े हुए है party के member भले नहों लेकिन party में उनकी आस्था बहुत जबर्जास होती है वो directly party और उसकी activity हो से जुड़े होते है tier 3 में वो voter आते हैं जो कि पूरे साल inactive रहेंगे पूरे time inactive रहेंगे लेकिन जब vote के time पे महौल बनता है तो वो जागते हैं और सोचते हैं कि हाँ भाई हमें अपना vote देना चाहिए और वो जागर के vote दे आते हैं tier 4 में वो होते हैं जो totally नए introduce हुए रहते हैं या जो कभी जो कभी मतलब voting में interest नहीं रखते हैं कई बार जाते नहीं है वोट करने के लिए तो जब बहुत strong political cues and trigger होते हैं तो सारे tier 1, 2, 3, 4 के जो भी classification हमने आपको बताया है voter के सब जो है active हो जाते हैं और तभी ये vote percent आपका 75-80 percent पे जाता है तो अगर ये traditional voting होगी 50%, 55%, 60% का जायेगा तो यहाँ पे जो party के tier 1 और tier 2 के voter है major उनी के कारण ये होते हैं जो 50%, 55% तक cover कर लेते हैं तो इसमें result भी traditional जायेगा सर अब result tradition क्या होगा? traditional result ही होगा कि 2014 के पहले आप देखिये फूलपूर में क्या होता था? समाजवादी party जीतती थी, margin कितना होता था? जो विक्तली करता था, जो जीतता था और जो second number पे आता था मुश्किल से 2-4 percent का vote margin होता था गोरगपूर में आप देखेंगे तो ये margin बहुत जबर्जस्त रहा है उसका reason है, गोरगपूर की situation आप analysis करिए गोरगपूर अगर आप जाईए और दूरदराज के इलाकों में जाईए तो योगी आदितिनाथ कोई काम हो या ना हो लेकिन तब भी लोगों से मिलने जाते हैं दूरदराज के गाउंगों में लोगों से मिलना इन सब day to day activity से एक political bonding डेवलप होती है आपके candidate party और आपके voters में, public के बीच में लगातार 20 सालों से, 25 सालों से वो ऐसा काम कर रहे हैं तब ही मैं बोलता हूँ कि योगी आदितिनाथ या इस तरह के candidate अगर निर्दली भी खड़े हो जाएंगे तो लहर का उनके ऊपर कोई असर नहीं पड़ेगा वो जित जाएंगे फूलपूर में देखे बीजेपी की कोई bonding नहीं रही है इनको बीजेपी का फूलपूर में इस बार अगर बांडिंग इतनी जवर्जस रही होती तो उनका local leader होता कोई local leader ही नहीं चुनार से क्यों leader ले आए मौरिया जी के बात फूलपूर में बीजेपी कोई local leader को पैदा कर ही नहीं पया इसका मतलब है कि bonding और hardcore जो ground label पर work होना चाहिए वो है ही नहीं तो यह सारे ऐसे factors हैं जिसके basis पर मैं बोल रहा हूँ कि यह यह चीजे जो है फूलपूर के लिए बीजेपी के लिए मुझे डाउट लग रहा है traditional गया तो वही दो-चार परसन का मार्जीन होगा सपा बसपा जीते ही ठीक है हमारे संबाता लखनों से इस वक्त हमारे साथ सीधर जुड़ रहे हैं हम लालचन के बास चलेंगे लालचन क्या इस्थिती है इस वक्त overall voting percentage हम देखें आप लखनों में माहौल क्या देख पा रहे हैं चाहिए कहीं न कहीं जो चुनाओ है उसको कहीं न कहीं लोग जो है या तो संद्रे मान नहीं है चुट्टी का दिन इसलिए काफी संख्यम नहीं नहीं निकल नहीं है लेकिन जो चार घंटे का अब तक percentage रहा है तो गोरखपुर का जो 16 दस्मलों 80% फिरिजदी मद्दान हुआ है और अगर फूलपूर की बात करें तो फूलपूर में भी 12 दस्मलों 20% ही अभी मद्दान हुआ तो कहीं न कहीं जो लोगों में उस्सा वो कहीं अभी धीमत दिखाई दे रहा है और जो उस्सा होना चाहिए वह नहीं हो रहा है क्योंकि अगर देखा जाए तो यह चुनाओ बहुत ही अहम माना जा रहा था अच्छा परस्ट जा रहा था क्योंकि लोगाता सियम योगी जो वोटिंग परसंटेज जो भी रहेगा अगर जादा नहीं होता है क्योंकि अक्सर देखा यह गया है कि जब एंटी इंकमपेंजसी फेक्टर की हम बात करते हैं या बहुत जादा जनता अगर घर से नहीं निकलती मद्दान करने के लिए तो यह माना जाता है कि बदलाव का कोई मूड जनता का है नहीं लेकिन यह कैसे तैह हो कि बाकी के जो परसंटेज वोट का बारा पंदरा बीज जो भी प्रतिचत होगा उसमें किस तरह की वोटर ने वोट जादा दिया है यह वोटर है जो बदलाव चाहता है या यह वोटर है जो बदलाव नहीं चाहता है जी फिरकुल जिस तरीके से नहीं अगर बात करें तो जो परसंटेज अब तक आया है इसे फूल पुर का है वो बारत दसमलों 20% फीजदी मद्दान हुआ है और गोरफ पुर का जो है वो 16 दसमलों 80 फीजदी मद्दान हुआ है अगर टोटाल आग की बात करते तो 14 दसमलों अभी 45 के आज पास जो परसंटेज निकल के आ रहा है दोनों का तो इस तरीके से आ रहा है लेकिन अगर अभी वही वोटार है जो कहीं न कहीं जो रोच की तरह मद्दान करना ही चाहते हैं लेकिन वह वोट नहीं है जो बदलाव चाहते हैं तो कहीं न कहीं जिस तरीके से ज प्राइब कि यह वारे में किया हवा है क्योंकि हमने देखा कि गोरखपुर की तरह फूलपुर जो है वो ट्रेडिशनल सीट बीजेपी की रही नहीं तो वहां किस तरह की अंदासे लगा सकते हैं बिर्कुल साफ है कि जिस तरह के से वहां पर मद्दान चल ला है बहुत ही धीमा चल लोग निकल ले रहे हैं तो कहीं न कहीं जो बदला नजरिया दिख रहा था वो नहीं दिख रहा है क्योंकि यह कहा जा रहा था कि परसेंटेज अच्छा जाएगा जिस तरीके से जन सभाए हुई है और जहीं शिवात है कि इसको 2019 का जो चुना होना है उसको भी लेकर देखा जा रहा था लेकिन वह अभी तक वह समी करन नहीं बन पाए है जो बनने चाहिए थे क्योंकि जाहीं से वात है कि सब की नजर पूरे देश की नजर आज जो दो सबाद लोग सबाद के जो रहे हैं गोरपूर पोलपूर कहीं नहीं कि नजर है कि यह चुनाओ 2019 को देखा जा रहा था लेकिन अभी वह चीज नहीं निकल के आई है जो समी करन बन रहे थे कि जो सपा बसपा का गट बंदन है बीजेपी का मुकाबला है तो वह चीज अभी निकल के नहीं सामने आए है जो अभी बदलाओ जो होना चाहिए था वो भी देख परने को नहीं मिला है ठीक है लालचन बने रही है हमारे साथ लोटिंगे हम आपके बास मिश्रा जी ये अभी जैसे हम बात कर रहे थे चर्चा हमारी हुई थी आपकी मेरी कि ये जैसे लालचन नहीं बताया कि लिए देखेंगे शिक्के के दो पहलू में और लगबग सारे सट में गवंवनट बना लिया है तो बीजेपी के लिए ये कोई प्रतिस्था का सवाल नहीं है प्रतिस्था का सवाल होता तो सेंटर से लेकिन क्या जो गोरगपूर का मत दाता है जो योगी आदितनाथ के साथ हमेशा रहा है उनकी हर जीत में भागीदार रहा है वो इस चीज़ को एकसप करेगा के नहीं कि आपका एक साल हो गया आप अगर हार गया तो सीधे इमेज जो डेमेज होगी वो इन दोनों लोगों की डेमेज होगी हाँ बीजेपी के हाई कमान के जो पार्टी के लीडर है वो पुछेंगे कि भाई ये इसलिए वहाँ पार्टी हाई कमान से कोई है तो नेशनल लेबल थोड़ा सा बूदाबारी हो जाती है तो आदमी राहत की सांस लेता है तो अगर वो इलेक्शन जीत गए तो उनके अंदर एक खुशी की लहर जो है दोर जाती है सुरिंदर राजपुत जी हिंदी ख़बर में आपका स्वागत है और मतदान चल रहा है प्रतिशत बहुत कम है अभी तक आप लोगों का क्या विश्वास है क्या आकलन है परस्थितियां क्या कहती है आपके अनुसार देखिए दो बाते बड़ी पस्थ हैं मेरा एक तो आपके मातजनते मतदाताओं से नुरोधे कि सौप प्रतिशत मतदान करें और उसके बाद ही जलपान या खाना खाए एक बाद क्योंकि जब तक लोग संत्र में भारी मतदान नहीं होगा हर सक्ष की लोग संत्र में भाग लेकिन इसे लेकर आप खुद इस बात को मान रहे हैं कि यो बोटिंग परसेंटेज है वो फॉर्ट चेंज तो नहीं है अभी देखिए इसको लेकर के हम बहुत इस पस्जरूब से हम मत्दाताओं से अपीर जरूर करेंगे कि सौपर सिससत मत्दान की ओर बढ़ें क्योंकि लोक्तंत्र की मजबूती मत्दान पर ही आथा इसे लेकिन इसमें फूलपूर है या गोर मजूमी नहीं है और इसी लोक संत्र की खूर सूर्थी है कि हमारे यहां की अब तक की हिंदोस्तान की सर्वोष चिने का श्रीमत इज्द्रा गांदी जी चुनाव हार गई थी और इसी गोरखपूर ने उत्तर प्रदेश के मुख्य मंत्री टी एम सिंग को तिसी रांट इस लोक संत्र में कुछ भी संभव है लोक शाही को आप कुछ मत कहिए लोक संत्र अपने मतदाताओं से मजबूत होता है नेकाओं से मजबूत नहीं होता है तो क्या कहेंगे गोरखपुर फूरपुर की मद्दाताओं से क्या कहेंगे आप क्योंकि सरकार के लिए तो मतलब उनकी नजरों में सरकार का काम सैटिस्फेक्टरी है या विपक्ष कुछ गिनाएगा क्या मुद्दें बहुत इस पस्च रूप से विपक्ष सरकार की नातामिया गिना चुका है आज की जिट में मतदान का पर्व है इस मतदान के पर्व में बरचड़के हिस्साले सौप पृतिशत अपनी भागेदारी सुनिक्षित करें और पुछित प्रत्याश्री को जिता है ऐसा मेरा मानना ह ठीक है बहुत शुक्री आपना कीमती समय हिंदी खबर को देने के लिए सुरेंद राजपूत साहब नेता कॉंग्रे साब का धन्यवाद हम से जुड़ने के लिए एक हमिश्रा जी ये सिर्फ एक सांतो ना देने वाली बात है फाइट क्या देख पा रहा है गोरगपुर त यार डाल दिये हैं जब पॉलिटिक्स में इलेक्शन में जब कोई पाल्टी जीती रहती है और कॉंफिडेंट होता है ना नमबर वन या नमबर टू पे भी तो दाहर के बोलते हैं जी हमीं जीतेंगे हमीं सब्सक्राइब फिर ऐसी अपील नहीं करते हैं कि आप मतलब सिगनल फॉर चेंज जो चेंज यह करना चाहते थे शुरेंद राजपुट जी ने बोला प्रतिस्था का सवाल मैं मानता हूं मैंने बोला भी कि प्रतिस्था का सवाल यह इंडिविजुल प्रतिस्था का सवाल है योगी जी के लिए उनकी अपनी प्रतिस्था का सवाल है बीजेपी नेशनल पार्टी के लिए ठीक है प्रतिस्टा का सवाल है लेकिन वह बहुत ज़्यादा बाई एलेक्शन को ध्यान नहीं देते हैं ध्यान उनके लिए सरकार उनकी बनी हुई है दो सीट ठीक है आप ले करके चले जाए आप जीत गया हार गया में उनका फोकस होता है वह आप हार जाए अचा दूसरा चीज है विपक्ष के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट होता है वह इसलिए होता है कि जहां विपक्ष एकदम से मुर्जाया हुआ हुआ है उसका मनोबल डाउन है यह उनको थोड़ा सा संजीवनी की तरह काम करता है विपक्ष को थोड़ अगर बीजेपी हार भी जाती है तो भी उससे कोई फर्क नहीं पड़ता बहुत शुक्रिया एक हमसे जोड़ने के लिए अपना कीमदी समय में देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया तो अब सवाल यह है कि यह आज शाम पांच वई तक आप इंतिजार कीजिए मतदान प्रतिशत क्या रहता है नतीजे के लिए 14 मार्च का इंतिजार रहेगा लेकिन आज घड़ी में जब पांच बजेंगे हमारा आकलन इस्थिती राजनितिक सलाकार और जो भी विशलेशक हैं वो इस पर क्या कहेंगे हिंदी खबर पर यह आपको ब्रीठम दीते रहेंगी फ झाल